नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से स्टडी इंडिया चैनल में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एवरेज को। एवरेज को एक बिल्कुल बेसिक से हम लेके चलेंगे सो डेट आप वन बाय वन कॉन्सेप्ट को क्लियर कर पाएँ। यहाँ पे मैंने एक फॉर्मूला लिखा है कि जो एवरेज होता है वो sum of all number upon total number होता है। तो सबसे पहले ये बेसिक फॉर्मूला, इसी बेसिक फॉर्मूले से हम समझेंगे, फिर एडवांस लेवल पे भी चलेंगे। मैं यहाँ पे एक आपको एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पे एग्जांपल लिया है मैंने जैसे ट्वेल्व, थर्टीन, सेवनटीन और एटीन का, ठीक है। अगर आपसे बोला जाए कि इन नंबर्स का आप क्या करिए, एवरेज निकालिए, तो अगर मुझे अगर एवरेज निकालना होगा तो मैं सिंपली बोलूँगा जो एवरेज होगा मेरा, इन सारे नंबरों को जोड़ दूंगा। तो अगर आप इन सब नंबर्स को जोड़ेंगे तो सिक्सटी आएगा इसका आंसर। और जो टोटल नंबर्स कितने हैं, फोर नंबर है यहाँ पे, तो इससे आप डिवाइड कर दोगे तो ये इस तरीके से आपका एवरेज निकल के आ जाएगा। इस चीज़ को आप समझ लेंगे। तो ये है basic understanding of the average की एवरेज का फॉर्मूला किस तरीके से होता है। बट आपको एक नंबर देता हूँ मैं यहाँ पे एग्जांपल से। मैं कहता हूँ कि आप इस नंबर का, इस नंबर का एवरेज निकालिए। यहाँ पे one two three eight nine eight seven five six eight three seven nine eight seven five. अगर मैं आपसे कहूँ कि आप इसका एवरेज निकाल के मुझे बताइए, तो आपको क्या, ये जो यहाँ पे नंबर थे ये सिंपल नंबर्स थे, आपने आसानी से इनको जोड़ के और जितने नंबर थे उनको डिवाइड करके एवरेज निकाल दिया। बट जब आप इन नंबर्स की तरफ जाएंगे तो आपको इनको जोड़ने में थोड़ा सा कठिनाई होगी, थोड़ा सा नहीं बल्कि ज़्यादा कठिनाई होगी, और फिर आपका जो टाइम होगा बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा। तो ये तो बेसिक है एवरेजेस का, इस चीज़ को आपको याद रखना ही रखना है, इसी से सारे कॉन्सेप्ट डेवलप होते हैं। बट अगर आपको इस तरीके से एक चीज़ें आ गई तो आपको किस तरीके से दूसरे वे में करना है। तो चलिए मैं अब आपको बताता हूँ कि जो दूसरा वे है वो क्या होता है। तो जो दूसरा वे है मैं आपको बताता हूँ। जो दूसरा वे है वो Deviation Method हम उसको कहते हैं। बहुत ही कारगर साबित होता है। अगर आप क्वेश्चन को करेंगे तो फिर आप समझ पाएंगे कि हाँ Deviation Method की कितनी इंपॉर्टेंस है और क्या है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम Deviation Method को, और मैं बताता हूँ कि आपको Deviation Method होता क्या है। फिर से वही एग्जाम्पल लेते हैं हम, यहाँ पे यही एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने लिया था ट्वेल्व, थर्टीन, सेवनटीन और एटीन। अब आपको पता था कि जो इनका जो एवरेज है वो फिफ्टीन है, वो उनका एवरेज फिफ्टीन है। अब Deviation Method में क्या होता है, जो एवरेज है और जो ये नंबर्स हैं, इन नंबर्स को देखना होता है कि ये एवरेज से कितने कम या कितने ज़्यादा हैं। तो अगर ट्वेल्व की बात करेंगे तो ये माइनस थ्री कम है, अगर थर्टीन की बात करेंगे तो ये माइनस टू कम है, सेवनटीन की बात करेंगे तो ये प्लस टू ज़्यादा है, और फिफ्टीन की एटीन की बात करेंगे तो ये प्लस थ्री ज़्यादा है। अब हमको ये देखना होता है कि जो ये पूरा जो ये माइनस आए हैं इनका जो सम है वो कितना है। तो अगर आप इन माइनस को देखेंगे, जिन्हें हम डेफिसिट भी कहेंगे, जिनको हम डेफिसिट भी कहेंगे, अगर आप इनको जोड़ के देखेंगे तो ये माइनस फाइव आएगा। वहीं अगर आप इन प्लस को जोड़ के देखेंगे, यानी कि हम कहें कि सरप्लस, सरप्लस यानी कि मतलब कितना ज़्यादा है, तो वो प्लस फाइव है। यानी कि अगर देखेंगे आप कि माइन डेफिसिट हमारा माइनस फाइव आ रहा और सरप्लस हमारा फाइव आ रहा है, तो हम नेट निकाल के देखते हैं, जो डेफिसिट और सरप्लस का नेट निकाल के देखते हैं। तो अगर आप इनका नेट निकाल के देखेंगे तो माइनस फाइव प्लस फाइव ये होता है ज़ीरो। तो आपने क्या समझा इस बात से कि अगर हमारे पास जो नेट डेफिसिट है या हम कहें जो डेफिसिट और जो सरप्लस है, इनका जो सम है वो ज़ीरो के बराबर आना चाहिए, या हम कहें कि जो नेट डेविएशन है, जो नेट डेविएशन है अगर वो ज़ीरो आ जाता है इस पूरे ग्रुप का, तो इट्स मीन जो हमारा हमने जो एवरेज माना है वो बिल्कुल राइट माना है। ठीक है, ये चीज़ थी, ये बेसिक था जो Deviation Method था। बट एक चीज़ आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि अगर सपोज ऐसा ना हो तो फिर हम कैसे पता पता कर पाएंगे कि हमारा एग्जैक्ट जो एवरेज होगा वो क्या होगा। तो मैं वो वो भी बता देता हूँ आपको। तो देखिए, अगर सपोज मैं यहाँ पे एग्जैक्ट एवरेज ना लेता तो क्या होता। सपोज मैं यहाँ पे लेता हूँ एक नंबर 14, सपोज मैंने इन सभी का एवरेज 14 माना, ठीक है, तो गलत एवरेज लेके भी हम किस तरीके से सही एवरेज निकाल सकते हैं वही चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो फिर से वही चीज़ करेंगे हम कि 12 14 से कितना कम है, तो अगर देखेंगे आप तो ये माइनस टू है, थर्टीन माइनस वन है, सेवनटीन यहाँ पे आपको दिखेगा प्लस थ्री है, और एटीन आपको दिखेगा यहाँ पे प्लस फोर है। तो हमारा जो डेफिसिट आ रहा है वो आपको दिखेगा कि माइनस थ्री का है, और जो सरप्लस आ रहा है आपको दिखेगा कि प्लस सेवन का है। तो अब हमें क्या देखना है कि जो नेट डेविएशन है, जो नेट डेविएशन है वो कितना है। तो नेट डेविएशन कैसे निकालते हैं, जितना डेफिसिट होगा और जितना सरप्लस होगा उनको जोड़ के, ठीक है। तो अब आप देखेंगे कि ये प्लस फोर है, ये प्लस फोर है। मैंने आपसे कहा था जब भी जो हमारा नेट डेविएशन होगा, जब भी हमारा जो नेट डेविएशन होगा अगर वो ज़ीरो होता है तो हमारा आंसर सही आ जाता है। बट आप यहाँ पे देखेंगे कि जो नेट डेविएशन है वो प्लस फोर का है। प्लस फोर का मतलब ये है कि जो आपने एवरेज माना है, जो आपने एवरेज माना है उसकी वैल्यू कम मानी है, यानी कि आपको क्या करना पड़ेगा, इस पूरे ग्रुप में, इस पूरे ग्रुप में इस प्लस फोर का डिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा। तो जो हमने एवरेज माना वो कितना माना, फोर्टीन, ठीक है। इट्स मीन हमने ये जो एवरेज है प्लस फोर का मतलब है कि जो ये एवरेज है हमने कम माना है, यानी कि हमें इस एवरेज में ये फोर का जो, जो ये फोर आया हमारा वो, इस फोर को क्या करना पड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा इन चार एलिमेंट में। तो अगर हम फोर को इन चार एलिमेंट में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो अब आप देख पाएंगे कि अगर चार एलिमेंट में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो हर किसी को एक एक देना पड़ेगा, मतलब चौदह प्लस वन, यानी कि हर किसी को हमें क्या बनाना पड़ेगा, फिफ्टीन बनाना पड़ेगा, जो हमारा क्या हो जाएगा, एवरेज हो जाएगा। तो अब आप देख रहे होंगे कि अगर हमने गलत एवरेज भी माना फिर भी हमने उसे नेट डेविएशन की सहायता से उसे सही कर दिया। तो अब देखिए हमें प्लस वन, देखिए अगर हमने इनको एवरेज सबको फोर्टीन फोर्टीन माना, हमने सबको फोर्टीन माना था, देखिए हमने सबको फोर्टीन माना था, बट ये हमारा एवरेज नहीं था। हमें क्या करना था, ये प्लस फोर को सब में डिस्ट्रीब्यूट करना था। तो हमने प्लस वन यहाँ डिस्ट्रीब्यूट करा, प्लस वन यहाँ डिस्ट्रीब्यूट करा, प्लस वन यहाँ और प्लस वन यहाँ। इस तरीके से जो आपका एवरेज है वो फिफ्टीन हो गया। और इस तरीके से आप देख पाएंगे कि plus one plus one plus one plus one four होता है, तो फोर को भी हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और हमारा जो आंसर है वो सही आया। तो ये है नेट Deviation Method. अच्छा चलिए, ये तो यहाँ पे प्लस फोर आया है, अगर सपोज माइनस में आता तो उसे किस तरीके से हम सही कर पाते हैं, उस चीज़ को हम देखने की कोशिश करते हैं। तो चलिए उस चीज़ को भी हम देखते हैं और उसमें किस तरीके से हम सुधार कर सकते हैं वो भी हम देखने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे पहले मैं यहाँ पे इसको रब कर देता हूँ, ठीक है, जितनी भी यहाँ पे चीज़ें लिखी हैं इनको रब कर देता हूँ और उनको भी सिखाऊंगा। आप चीज़ों को ध्यान से देखिएगा, वन बाय वन आपको सारी चीज़ें आसानी से समझ में आने लगेंगी। देखिए मैं फिर से यही एग्जांपल ले रहा हूँ ताकि आप चीज़ों को समझ पाएँ अच्छे से। यहाँ पे मैंने सिक्सटीन ले लिया है, ठीक है। ये देखिए एग्जैक्ट एवरेज नहीं है, आप सभी को पता है कि ये फिफ्टीन एवरेज होना था, बट मैंने यहाँ पे गलत एवरेज मान ली गया। अब आप देखिए कि ट्वेल्व सिक्सटीन से कितना कम या ज़्यादा है। तो अगर आप ट्वेल्व को देखेंगे तो ये माइनस फोर है, अगर आप थर्टीन को देखेंगे तो ये माइनस थ्री है, अगर आप सेवनटीन को देखेंगे तो ये प्लस वन है, और अगर एटीन को देखेंगे तो ये प्लस टू होगा। अब आप देखिए जो डेफिसिट है हमारा वो माइनस सेवन का बन रहा है और जो सरप्लस है वो प्लस थ्री का बन रहा है। तो जो हमारा नेट डेविएशन होगा, वो नेट डेविएशन होगा वो देखिए कितने का होता है। तो नेट डेविएशन हो जाएगा हमारा माइनस फोर का, माइनस फोर का, ठीक है। इन दोनों को आप जोड़ दीजिए तो ये चीज़ हमारी माइनस फोर आ जाएगी। यानी कि जो हमने एवरेज माना है ना वो हमने ज़्यादा माना है, ठीक है। हमने माइनस का नेट डेविएशन माइनस आने का मतलब है कि जो हमने एवरेज को जो माना है वो ज़्यादा माना है, ठीक है। तो हमें कम करने की ज़रूरत है, तो मतलब सिक्सटीन में से हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस फोर को इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा इन सभी एलिमेंट्स में कि हमारा जो एवरेज है वो सही आए। तो देखिए माइनस फोर को हमें कितने में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, जितने भी ये सारे एलिमेंट्स हैं, तो यहाँ पे देखिए कितने नंबर्स हैं, ये फोर नंबर्स हैं, तो माइनस फोर को हमें फोर जो नंबर्स हैं उनमें इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, है ना। एवरेजेस का मतलब यही है ना कि हर नंबर इक्वली है, एक जैसा है, तो हमें इस फोर को भी क्या इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा हर नंबर में। तो अब आप देख पा रहे होंगे कि हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस वन को क्या करना पड़ेगा, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। तो अभी तक हमने कितना माना था, सिक्सटीन माना था, जो कि हमारा गलत एवरेज था। तो अब हमें इसको क्या करना है, बिल्कुल सही करना है। अब आप देख पाएंगे कि जो सिक्सटीन है उसमें माइनस वन करेंगे, इसमें भी माइनस वन कर देंगे, इसमें भी माइनस वन कर देंगे, इसमें भी माइनस वन, और जो हमारा आंसर आएगा वो फिफ्टीन आएगा, है ना। तो जो हमारा आंसर आएगा वो फिफ्टीन आएगा। तो अब आपने देख दिया कि किस तरीके से हम गलत एवरेजेस को मान के भी सही निकाल रहे हैं। हमने दोनों मैंने दोनों ही कंडीशन बता दी, अगर माइनस में होगा तो किस तरीके से करना पड़ेगा और प्लस में होगा तो किस तरीके से। देखिए माइनस का मतलब है कि जो हमने एवरेज माना है वो ज़्यादा मान लिया है, प्लस का मतलब ये है कि जो हमने एवरेज है वो कम मान लिया है तो हमें उसमें प्लस करना पड़ेगा। तो आई होप आप चीज़ों को आसानी से समझ पाए होंगे। ओके, तो ये हमारी बेसिक था, ये हमारा बेसिक था एवरेज के बारे में। अब मैं क्या कराऊंगा, जो दूसरा पार्ट आएगा मेरा, जो दूसरा पार्ट आएगा उसमें मैं आपको कुछ एवरेजेस के क्वेश्चन कराऊंगा। और उस दूसरे पार्ट को देखने से पहले अगर जो भी नहीं देख रहा होगा इस पार्ट को, तो उसको ये पार्ट देखना ज़रूरी होगा, क्योंकि इसमें मैंने बहुत बेसिक से चीज़ों आपको बताई है। देखिए एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ। सपोज एक ग्रुप है जिसमें तीन एलिमेंट है, थर्टी एट, थर्टी एट, सॉरी, जिस तीन ग्रुप हैं जिनका एवरेज, तीन स्टूडेंट है, ये तीन नंबर है जिनका एवरेज thirty eight, thirty eight, thirty eight है, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि एक बंदा चले जाता है जो थर्टी एट लेके अपने साथ गया है, तो इसका एवरेज कितना होगा? इसका एवरेज थर्टी एट ही होगा, क्योंकि इसमें कोई चेंजेस नहीं हुए हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चीज़ें देखनी होगी। ओके, तो अब आपको क्या करना है, इस चीज़ को अच्छे से अंडरस्टैंड करना है और जो दूसरी वीडियो होगी उसको भी ज़रूर देखना है। तो इसमें मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है। तो अभी तक इतना ही रखते हैं। अगर आपको ये लगा कि ये वीडियो बहुत ही फ्रूटफुल है आपके लिए, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा हमारे चैनल को और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इससे हमें बूस्टअप मिलता है। सो अभी के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद दोस्तों।